नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी दर्शकों का। पिछले कुछ दिनों से आप लोग चैनल पर वीडियोस ठीक तरीके से नहीं देख पा रहे थे, हम बना नहीं पा रहे थे और जब बना नहीं रहे थे तो अपलोड भी नहीं हो रही थी और जिनकी अपॉइंटमेंट्स बुक थी उनमें भी काफ़ी डिले हुआ, हर एक चीज़ में डिले हुआ। उसका कारण था कि मेरे पिताजी स्वर्गीय राजेंद्र कुमार सिक्का का निधन 24 तारीख की रात्रि को अचानक से हो गया और उसके बाद से हम बाकी के जो धर्म होते हैं निभाने में व्यस्त हो गए और अभी तक उन सब चीज़ों में हम एक पुत्र होने का फ़र्ज़ निभा रहे हैं। तो आप सभी परिवार का हिस्सा हैं, इसलिए हमने आपसे ये बात शेयर करना ठीक समझा, क्योंकि आप सभी से ही, आप सभी के सहयोग से ही हम यहाँ तक पहुँचे और इस चैनल को आपने इतना प्यार दिया। और हमारे जीवन में माता-पिता का एक बहुत बड़ा स्थान होता है और मेरी माताजी की जो मृत्यु थी, उनका जो स्वर्गवास था वो पिछले साल हो गया था। तो ये बड़ा दुख का समय है कि एक साल के अंदर माता-पिता को खोना, लेकिन फिर भी जो सत्य है कि इंसान जीवन में आया है तो अपने कर्म करने के बाद उसको मृत्यु को भी प्राप्त करना है। तो इसी वजह से हम आप तक वक्त से वीडियोस वगैरह नहीं पहुंचा पा रहे थे, लेकिन अब एक दो दिन में सब चीज़ें सामान्य हो जाएंगी, फिर आपको सब चीज़ें प्रॉपर तरीके से मिलनी शुरू हो जाएंगी। और ये जो आप फोटो देख रहे हैं ये मेरे पिताजी और उनके साथ में है मेरी माताजी। तो मैं आप सभी से एक परिवार होने के नाते प्रार्थना करूंगा कि उनकी आत्मा के लिए आप सभी लोग प्रार्थना करें और एक अच्छा सा जो हमारा परिवार है ये हमेशा इनके आशीर्वाद से बना रहे, ऐसी मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। ये वीडियो जो मैं बना रहा हूँ ये वीडियो है 30 नवंबर 2021 का राशिफल। हम शुरुआत करेंगे सुबह के संक्षिप्त पंचांग से।
सूर्योदय होगा पाँच बज के चौवन मिनट पर, सूर्यास्त होगा पाँच बज के तेईस मिनट पर। तिथि है एकादशी, नक्षत्र है हस्त, पक्ष है शुक्ल पक्ष, योग आयुष्मान, वार मंगलवार, चंद्र राशि कन्या, अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट ए एम से लेकर बारह बज के उनतीस मिनट पी एम तक। राहु काल होगा दो बज के छियालीस मिनट पी एम से लेकर चार बज के चार मिनट पी एम तक। तो शुरुआत करते हैं राशिफल की, और ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। मेष राशि, आज का दिन जीवन साथी का सहयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम है। आपको निश्चित रूप से जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त होगा। आप थोड़ा सा अच्छे मूड में रहेंगे। अपने जीवन साथी के प्रति आप बहुत कर्तव्य निभाएंगे। उनकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनको पूरा करने के लिए आप हर चीज करेंगे। पढ़ाई लिखाई के लिए बच्चों के लिए दिन अनुकूल है। व्यापारियों को नए साझेदार मिल सकते हैं, उन्नति हो सकती है। शेयर मार्केट में निवेश करने के लिए दिन शुभ नहीं है। आपका स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। खाने पीने के मामले में थोड़ी सावधानी रखें। रोजाना नियमित व्यायाम करते रहें। किसी महिला के साथ अभद्र व्यवहार न करें, नहीं तो परेशानियां हो जाएंगी। आर्थिक मामलों में आज का दिन सावधानी बरतने का जरूर है। जीवन साथी से आ, कोई भी ऐसी बात मत करिएगा जिससे उनको लगे कि आप उनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचा रहे हैं। जिंदगी बहुत छोटी है, इस जिंदगी को जीने के लिए आज आपको बहुत अच्छे अच्छे मौके मिलेंगे, उन मौकों का सदुपयोग करिएगा। बहुत सारी चीज़ें जो आप चाहते हैं बदलना वो बदल नहीं पाएंगे, इसलिए निराश मत होइएगा। आज आप लंबे समय तक अपने काम में, चाहे वो व्यापार हो या नौकरी हो, उसमें व्यस्त रहेंगे और मौज मस्ती के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाएगा। लेकिन सबसे अच्छी बात ये रहेगी कि आपको आपके परिवार का सपोर्ट बना रहेगा। वृषभ राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा रहेगा। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ कर पाएंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आपके मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेने आप जा सकते हैं। व्यापारी लोग अपने व्यापार में उन्नति के उद्देश्य से लंबी यात्रा पर निकल सकते हैं। खिलाड़ी लोग अपने खेल में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। बेहद अच्छा और अनुकूल दिन रहेगा। आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी। व्यापार में बढ़ोतरी होगी। ऑफिस में वेतन वृद्धि के योग बन रहे हैं। प्रमोशन के कुछ चांस बन सकते हैं। जो भी लोग मकान बनाना या बिल्डिंग मटेरियल बेचते हैं या मकान बनाते हैं या बिल्डर्स हैं, उनका समय अच्छा रहेगा। विवाहित लोगों के लिए स्थिति अच्छी बनी रहेगी और आज आप चाहें तो भगवान विष्णु की उपासना से बहुत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। मिथुन राशि की अगर बात करें तो आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए श्रेष्ठ है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ कर पाएंगे।
आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आपके मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेने जा सकते हैं। व्यापारी लोग अपने व्यापार में उन्नति के उद्देश्य से कुछ यात्रा कर सकते हैं जिसमें सकारात्मक रिजल्ट मिलेंगे। खिलाड़ी लोग अपने खेल में अच्छा प्रदर्शन करेंगे, मान सम्मान पदक प्राप्त करेंगे। ऑफिस में कामकाज थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। ऑफिस या फील्ड वर्क में एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ सकती है। मन में असुरक्षा की भावना की वजह से थोड़े से आप डरे हुए रह सकते हैं और पैसा कमाना और पैसा बचाना ये दोनों ही आज आपके हाथ में होगा। और शॉर्टकट यूज़ ना करिएगा पैसा कमाने के लिए और दूसरों के कामों में आज आपका ज़्यादा धन खर्च हो सकता है। अपने ऊपर धन खर्च कम करेंगे, दूसरों के ऊपर ज़्यादा करेंगे। पुराने रोगों को लेकर लापरवाही मत बरतिएगा, समय पर दवाई वगैरह खाते रहिएगा और जो भी आपकी शारीरिक कष्ट हैं उनके प्रति जागरूक बने रहिएगा। बात करेंगे कर्क राशि की। आज के दिन अपने तनाव और समस्याओं से आप मुक्ति पालेंगे। आज का दिन अपने परिवार और मित्रों के साथ आप आनंदित रहेंगे। किसी सामाजिक कार्यक्रम या पारिवारिक कार्यक्रम में आप भाग ले सकते हैं। आपके माता पिता से आपको आर्थिक सहायता प्राप्त हो सकती है। आपके संबंध आपकी माता जी से शुभ बने रहेंगे। आपकी जमा पूंजी में आज वृद्धि का दिन है। अपनी ऊर्जा का, अपनी ताकत का, अपनी काबिलियत का प्रयोग करेंगे और मुश्किल में फंसी हुई चीज़ों से निकल जाएंगे। और याद रखें कि आज का दिन धन दौलत शोहरत मिलने का दिन है और आज आपको कुछ अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। जीवन साथी के साथ कुछ अच्छे पल आप बिताने वाले हैं। दोस्तों यारों के साथ बहुत अच्छे वक्त बिताने वाले हैं। प्रेम आपके जीवन में आज भरा रहेगा, अच्छे मौके मिलेंगे व्यापारिक पार्टनरशिप के, लेकिन फिर भी सभी काम सोच समझ के करें तो बेहतर रहेगा। एक अच्छा दिन बिताएंगे कर्क राशि वाले लोग। सिंह राशि की अगर बात करें तो थकान और आलस का शिकार होंगे। आपके आत्मविश्वास में फिर भी बढ़ोतरी होगी। हर काम करने के लिए आप कोशिश करेंगे जिसमें सफल भी होंगे। आपके द्वारा लिया गया हर एक फैसला आपसे कठिन मेहनत जरूर कराएगा, लेकिन रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। जीवन साथी से संबंध मधुर बने रहेंगे। संतान की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी जन अपने उद्देश्य की पूर्ति में सफल रहेंगे। आपका दिन ठीक ठाक नहीं, बढ़िया बीतने वाला है। थोड़ा थकान है लेकिन उसके बावजूद भी सब ठीक रहेगा। आप नौकरी पेशा हैं तो रुके हुए कामों में आपके साथ के लोगों का सपोर्ट मिलने से आपके काम जल्दी बन जाएंगे। आप अपने दिल की बात किसी को कह सकते हैं। आज जो स्टूडेंट्स हैं या जो पढ़ाई लिखाई करने वाले बच्चे हैं उनका दिन अच्छा है। टीचर्स का या अपने सीनियर का सपोर्ट उन्हें मिल जाएगा। पढ़ाई लिखाई के जो कुछ ज़रूरत है उनको, जो उन्होंने सीखना है उनको टीचर का सपोर्ट या अपने सीनियर का सपोर्ट मिलेगा। आज आर्थिक समस्याएं जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। हनुमान जी की कृपा से आपके काम बहुत अच्छे बनते चले जाएंगे और हनुमान जी की कृपा से आपके दुखों का निवारण भी होता चला जाएगा। हम बात करेंगे कन्या राशि की, तो आज का दिन आप जोश और हिम्मत से कुछ ऐसे असाधारण कार्य कर डालेंगे जो बहुत ही मुश्किल होंगे। छोटी-छोटी यात्राएं भी आप कर पाएंगे। आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। आप अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें। यदि आप एक वाहन खरीदने की या कोई बड़ा निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो कृपया करके इसे स्थगित कर दें। आपके संबंध आपके जीवन साथी के साथ तनावग्रस्त हो सकते हैं। नौकरी पेशा लोग और बिजनेस करने वालों के लिए दिन ठीक रहने वाला है। दोस्तों की मदद से आज आपको धन लाभ हो सकता है। अधिकारियों की मदद मिलेगी। सरकारी काम अच्छे रहेंगे। दूरियां दिलों की खत्म होगी। करियर में प्रगति के मौके मिलेंगे। सोचा हुआ काम समय से पूरा होगा। कारोबार और नौकरी में सोचे हुए काम धीमे धीमे बनते हुए नजर आएंगे और आज आपके व्यवहार से आप सभी का दिल जीतने में कामयाब रहेंगे। पारिवारिक जीवन और आपका वैवाहिक जीवन ठीक रहने वाला है। कहीं आपको बहुत ज़्यादा तनावग्रस्त होने की आवश्यकता नहीं है। तुला राशि की बात करें तो आज सप्ताह का एक अच्छा दिन आप बिताएंगे। निश्चित रूप से आप समाज में मान सम्मान प्राप्त करेंगे। व्यापारियों को आज निश्चित रूप से अनेक लाभ होने की संभावनाएं हैं। शेयर मार्केट सट्टे में निवेश करके लाभ कमाया जा सकता है। आप आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर दिन आपके लिए प्रसन्नतादायक बना रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लिए जाएं तो बहुत ही बेहतर दिन बिताया जा सकता है। बड़ी-बड़ी योजनाओं पर विचार किया जा सकता है। बड़ी-बड़ी धन इन्वेस्ट करने वाली योजनाएं आपकी तरफ खुद आएंगी या आप उनकी तरफ आकर्षित हों और कोई भी निवेश करने से पहले एक एक्सपर्ट की सलाह जरूर बनती है। और घरेलू कामकाज को निपटाने में आज आपको मदद मिलेगी। आपके जीवन साथी का पूर्ण रूप से सहयोग आपको प्राप्त होगा। जो भी योजना, परियोजना, काम, छोटा बड़ा काम है वो आप पूरा कर पाएंगे। दिक्कतों का मुकाबला तेजी से करते हुए आप अपने अनुभव से सभी का दिल जीत लेंगे। हम बात करेंगे वृश्चिक राशि की, तो आपका खर्चा आज काफी बढ़ा हुआ होगा। व्यर्थ के धन खर्च से आपको बचना होगा, नहीं तो आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है। आपके छोटे भाई बहन से आपको कुछ विरोध का या लड़ाई झगड़े का सामना करना पड़ सकता है। जीवन साथी से थोड़ी लड़ाई झगड़ा हो सकता है और घर का वातावरण थोड़ा सा प्रभावित हो सकता है। आज आपने स्वास्थ्य और रिश्तों और धन के निवेश को लेकर वृश्चिक राशि वाले थोड़े सावधान रहें। थोड़ी सी मेहनत करने से लाभ जरूर होगा, लेकिन मूड डिस्टर्ब रहेगा। आज आप बहुत कोशिश करेंगे खुद को आगे बढ़ चढ़कर सभी के सामने पेश करने के, लेकिन कर नहीं पाएंगे। और आज आपको पॉजिटिव रहना होगा। आज आपको कुछ व्यापार में अच्छे ऑर्डर्स मिल सकते हैं। आज आप अपने प्रियतम के बारे में, जिनको आप चाहते हैं उनके बारे में कुछ सोच विचार कर सकते हैं। आज दिन सोच विचार इन्हीं सब में बीतता चला जाएगा। शाम को आपके घर में थोड़ी बहुत खुशी जरूर आएगी और वृश्चिक राशि वालों का दिन ठीक कहा जाएगा, ना बहुत अच्छा ना बहुत खराब, एक फंसा फंसा सा दिन जिसमें सब कुछ थोड़ी थोड़ी कठिनाइयों से आपको प्राप्त होता चला जाएगा। बात करेंगे धनु राशि की, तो आज आपका खर्चा और आमदनी सामान्य रहेगी। आज का दिन आमदनी उतनी नहीं होगी जितना आप सोच रहे होंगे। प्रेम संबंधों में निश्चित रूप से पहले से बेहतरी देखने को मिलेगी। लंबी यात्राएं रद्द होंगी। विद्यार्थी हैं तो अपने दोस्त यारों की मदद से पढ़ाई लिखाई को और अच्छा कर पाएंगे। कुछ बड़ा निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो मत बनाइएगा, पैसा सोच समझ के खर्च करिएगा। कामकाज में मेहनत से ही फायदा होगा। लंबे समय तक चलने वाली योजनाएं बन सकती हैं। लॉन्ग टर्म के लिए निवेश किया जा सकता है। पैसों और नौकरी के मामले में थोड़ी सतर्कता बरतने का दिन होगा। कई सवालों के जवाब आज आपको मिलेंगे, कई सवालों के जवाब आपको आज नहीं मिलेंगे। नौकरी और बिजनेस में पूरी तरह से सेफ रहिएगा। कोई भी गलती आज आप पे भारी पड़ सकती है। धीमे धीमे चलें तो बढ़िया रहेगा। धीमे धीमे संबंध अच्छे हो जाएंगे। जल्दबाजी में आज हर क्षेत्र में नुकसान होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। बात करेंगे मकर राशि की, तो आपकी कार्य स्थिति में बेहतरी दिख रही है। आपको चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। आपके पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा। आपको ऐसे महत्वपूर्ण लोगों का साथ और सहयोग प्राप्त होगा जो आपकी मदद कर पाएंगे। आपकी माताजी की सेहत का ध्यान रखिएगा। अपने जीवन साथी के नाम पर आपको संपत्ति या जीवन साथी की तरक्की के योग दिख रहे हैं। आप अपने कार्य में व्यस्त रहेंगे, रोमांटिक रहेंगे। जीवन साथी का अच्छा साथ मिलेगा। खर्चों पर काबू रखें। आज हाथ खोल कर खर्चा ना करें और निवेश लॉन्ग टर्म कर सकते हैं और किसी गलत आदत या गलत संगति में ना पड़ें और जिनको जानते नहीं हैं उनसे संबंध न बनाएं। और कुछ लोग आपकी सीधाईपन का या आपकी नासमझी का या आपके मिसमैनेजमेंट का आज फ़ायदा उठा सकते हैं। यात्रा लाभकारी नहीं होगी, ध्यान रखिएगा। कुंभ राशि की बात करें तो यह दिन आपके लिए शुभ है। अपनी उम्मीद से अधिक पैसा और मान सम्मान कमाएंगे। जीवन साथी से संबंध बिगड़ सकते हैं, सावधान रहिएगा। भविष्य में कड़वाहट ना बढ़े, इसलिए जीवन साथी को आज ही मना लीजिएगा ताकि बात और आगे ना जाए। और आज आपके बच्चों को अच्छा रिजल्ट मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। थोड़ी बहुत मानसिक परेशानियां बनी रहेंगी। एनर्जी से आप भरे रहेंगे। आप जो काम करना चाहते हैं वो काम पूरा हो जाएगा। इंजीनियर्स के लिए, डॉक्टर्स के लिए दिन बहुत बढ़िया है। जीवन साथी का सलाह लेकर काम करना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। नौकरी में कोई अच्छा ऑफर मिल सकता है। कोई गिफ्ट या कोई प्रमोशन जैसी अच्छी खबर आपको मिल सकती है।
और आज आप चाहें तो भगवान विष्णु की उपासना करें, बजरंग बली की करें, साईं बाबा की उपासना करने से भी आपको आर्थिक स्थिति में मजबूती मिल सकती है। मीन राशि की बात करें तो वाहन चलाते समय सावधानी रखिएगा, सड़क पर चलते हुए सावधानी रखिएगा, हर काम को करते हुए सतर्कता बरतिएगा। आज का दिन निवेश करने के लिए शुभ नहीं है। जीवन साथी से तालमेल बनाए रखें। कुछ अनावश्यक तनाव हो सकता है, अनावश्यक वाद विवाद हो सकता है, अशुभ समाचार मिलने से परेशानी हो सकती है। दिन ओके ओके जाएगा। कार्य क्षेत्र में बिजनेस में फायदा बहुत ज़्यादा नहीं होगा। आप योजनाबद्ध तरीके से चलेंगे तो फिर थोड़ा उम्मीद कर सकते हैं प्रॉफिट की। दिन शुभ है लेकिन कठिन दिन है। नए रंग रूप, नए तरीकों से, नई योजनाओं से आगे बढ़ा जा सकता है। पैसों को लेकर कोई बड़ा सौदा आज किया जा सकता है। वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करिएगा, अपने धन को सोच समझ के खर्च करिएगा। अचानक से किसी की मदद भी आप कर सकते हैं। मीठा बोलने से आपके संबंध बहुत बेहतर होंगे और बिगड़े काम बन जाएंगे। तो दिन ठीक लेकिन सावधानी बरतनी होगी। तो ये था आपकी राशि का राशिफल और आप हनुमान जी की उपासना आज करते रहिए और आपको कोई कष्ट नहीं होगा। और उम्मीद करता हूँ आप स्वस्थ रहेंगे, अच्छे रहेंगे और एक अच्छा जीवन बिताने में आज कामयाब रहेंगे और आपको ईश्वर की कृपा मिलती रहे। हरि ओम, नमस्कार।